कि दूस्टों कि है लो दोस्तों दिसिस कॉमटे इकनबी और मैं भी आपको जा रहा हूँ बताने के लिए कि जो हमारा ऑकुनु का अच्छा सा प्रोजेक्ट आप मैसेज कर सकते हो और चैनल भी आप उसे जोन कर सकते हो जिसमें मैं वीडियो डालता हूं या कुछ भी लेटेश अबडेट करता हूं तो आपको आप मिल सकता है या पर कोई पीडिये फुटर में डालता तो वह आपको वह आसानी से मिल सकता है तो बागी चलिए शुरू करते हैं यह इगनु का देखो यह प्रोजेक्ट में आप सैंपल करूप में दिखा रहा हूं मैं इस पर ही आपको बताने वाला हूं किस तरह से प्रोजेक्ट बनाना तो वहां से आपका सबका स्टार्ट हो जाएगा ठीक है ना इगनु वाले कि कहते हैं पहले साइनीशिसम को चाहिए तो सिर्फ इसमें साइनिशिसी एड है पहले बागी सब सही है देखे सबसे पहले हमारा हमारा जो है यह टाइटल पेज आपको दीख रहा होगा यहां पर है ठीक है टाइटल निए टाला है और उसके बाद टाइटल फैज फिर अपर लिखा दिखा फिर सब्सक्राइब लुद्ट सब्सक्राइब कर रहा हुता अपने अपने करन रहा था तो छादा सही होता है कि अगर अगर लेतो तो बाहर से गाइड का पूरा डीटेल हमें चाहिए होता है कैडमी क्वालिफिकेस्ट सारा चीज मांगता है यह ठीक है तो इससे थोरी प्रॉलम हमें बढ़ जाती है तो वह चीज है कि कैडमी कॉंसल साफ करना तो ज्यादा सही रहेगा बाकि इस तरह देखो पहला टा है Context 없고 file में क्या क्या है सबसे पहला है एक साइन कर वाया था कि हां मिरा प्रोजेक्ट है और आगे में प्रोजेक्ट work कर सकता हूं वह आपका स्युनान हो जाता ह्य dlatego फ्रोजेक्ट है यहां पर टाला लिए प्रयतुल्स हो 6.26 आम ऐस आपको दिखा रखा है प्राने वीडियो में ठीक है उसका हमारा क्या है प्रोजेक्ट है तक प्रोजेक्ट 28 से ले कितना पेज है तो मैंने यह पेज नेमर डाल दिया ताकि उनको काफी असानी हो खोजने में और उनको किसी भी तरह का प्रॉलब ना हो तो उनको जो हमारे पा यहां पर लिख दिया है तो उनको साब पता चलिए कि पेज नमर चार पर जाएंगे तो मुझे मिल जाएगा इतना प्रोजेक्ट अगर देखना है तो 28 से 184 में देख लेंगे इस तरह से है चलो अब आगे मैं देखता हूं तो देखो यह रहा में पर्फॉर्मा रहा ठीक ह यहां पर मुझे साइन मिला था तो यह यहां पर लिखा हुआ है यहां से प्रोजेक्ट है यहां से प्रोजेक्ट सुरू होगा यहां सबसे पहला मैं यहां से टाइटल पेज ही शुरू हुआ है मेरा और टाइटल पेज ही है आपका देख सकते हो ध्यान से टाइटल पेज ह देन उसके दिवाद मैंने यहां पर iç की यहां पर दीविवुट्र Tucson वो मैंठी लगा दिया है उसके बाद उसके बाद नहीं कि आपको मिल जायगा ठीक है कि तो वहाद से आपLER कोई सक्षाप्ट कि नहीं फिर आपको सर्टिफिकेट और कंप्रेटिशन है तो यहां पर कंप्रेट में रहो गया तो इसका वह चीज़ दिया हुआ यह आपका सारा फॉर्मेट आपको में बारा बरता हूं कि हैंडबुक मिल जाएगा यह मार्क्स एविलूशन वाला जो है न वह प्रोजेक्ट के स्ट प्रोजेक्ट का फॉर्मेट में वैसे दिया तो मैंने इससे लगा दिया वहां भी लगा दो को दिक्कत नहीं है ठीक है वैसे खोजना पर है क्योंकि स्क्रीन सोट आप लेना चाहो तो ले लो इस टेबल कॉंटेंट को जैसे मैंने यह तरह से आपको अरेंज करना है पूरा इसका स्क्रीन सोट आपको लेने चाहो तो ले लो तरह मैंने लगाए तरह से अपको लगाना है घ्यान में चाहां तरह का पूरा ठीक है थी तरह से सारका सारा करना ह्क रहा रहा एकनोलजमेंट किसमें है सारे चीज मैंने यहाँ पर लिखा चैप्टर-1 हमारा ठीक है चैप्टर वाइज है एक चीज है कि आप जो भी चीज बाट ओगे ठीक्ट्ट में किसी प्रोजेक्ट करते हो हर प्रोजेक्ट में आप है इसको एक चैप्टर-वाइज बाट के ही आको और याणी कि आपको लगाना होताए कि आपने कौन सा कुस नायर यूज किया है थे ब्लैंग कुस नायर आपको सबसे लास्ट में अटेच करना होता है जिसको अपेंडिक्स के नाम से हम लोग लगा देते हैं ठीक है तो लगाना मत भूलना कभी एक्जाम किसी भी प्रोजेक्ट में लगता ही है नेसेसरी है जरूरी आप इंट्रक्शन देना है उसके डेफिनेशन देना एक अच्छे से जिस टॉपिक पर बना रहो उसका डेफिनेशन आप अच्छे से देते जाओ और आपका प्रोजेक्ट वहां पर त्यार हो जाएगा जैसे जो भी आपने डिटेल डालो कि कैसे कैसे बात हुई है और सार क्या क्या रिसर्च हुई है जिस टॉपिक आपने लिया है उसमें रिसर्च क्या क्या हुई है उस सारी रिसर्च को बातों को अब लेना है आपको है न कि पूरा चीज बताना है कि रिलेशन क्या है सारा चीज आपको और क्या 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 रिसर्च हुआ है कि लोगों ने रिस चाहिए था ठीक है फिर चैप्टर थी आता है सबसे पहला रेस्ट लिए मैं मतले कि आप क्या इसमें दिखाना चाहरो बेसे कि लिए सब सारे चीज़ जो बात आपको करना है ठीक है वह चीज़ है उसका अब्जेक्टिव आप इस प्रोजेक्ट के दुआरा क्या को अब्जे एम क्या है आपका ठीक है तो आप इससे क्या फाइंड करना चाहते तो वह चीज़ और यह करते हैं अब आते हैं अब है प्रोजेश आप लोग गलत लिखते हो ठीक है है वह बदर तेको किस तरह से लिखाएगा मैं आपको दिखाता हूं जैसे कि मेरा दो कुई है फिर सब् significant difference in ticket in dash and dash ठिए यह आप ऐसे डाल सकते हो ठिक है there is no significant difference आप ऐसे लिखना है ठीक है यह मतले लिखना यह there is not any relationship finding इस तरह से नहीं लिखना है सिधा एक particular इसका language है फोते किसका कि there is a no significant difference यह फिर इस नो difference यह फिर शुट भी ठीक है no signifying difference ठीक है इस तरह से लेंगवेस ढालता है तो कुछ लोग यहाँ पर into लेता hardship कि आपका किसी बीतरा का डिफरेंस नहीं है कहने कोटर दोनों में किसी तरह का होता है कि नहीं इसमें डिफरेंस है ठीक है तुव जब निकालते हैं है प्रोजेक्ट में डिजेक्टी हो जाता है लेकिन आहिक पर देलते हैं है ठीकिन तरह से लेकिन नहीं फरक पड़ता है हमेशा इसी तरह से ही एक तरह से होता है अपने मैंने दो बार प्रोजेक्ट बनाया है ठीक है एक बार मैंने यहाँ पर मास्टर्स में बनाया है मैंने दो बार बनाया है दोनों बर से मैंने फ़ॉर्मेट मुझे है गाइट के दौरा बताए है को अलग से फॉर्मेट लोगों का भी प्रोजेक्ट मैंने देखा और मैंने देखा तो साथ सब्सारे की तरह सह कुछ अलग hard तरह सभाभन रखना की लिखना है आप अप को ठीक है आप एक हैफ़ाश्य सब्सक्राब करने वाले हो ठीक है यह चीज आपकर अप आप मेटरोजी है कि मैं सेंपलिंग ले रहा हूं और प्रेशनल डिफनेशन सब चीछ देखें मेजरिंग टूल से यूज करने वाला हूं तो वह आपको दिखाना था था फिर सैंपलिंग आपने कौन सा सैंपल लिया है रेंडम लिया है या फिर परपोसिप लिया है या सेलेक्टिव लिया है यह किस तरह का सेंपल आपने लिया है और कितना सेंपल लिया है वह आपको यहां पर बताना है और इच डाइमेंशन में मेल का कितना लिया फीमेल का कितना लिया टोटी मिलाग कितना आपका हो गया है औ तो आपको दिखाना है कि हां कौन सा सेंप्लिंग आप ले रहे हो तो आप किसी को भी एज है उनका पर्टिकुलर एज है तो आपको दिखाना है तो आपको दिखाना है कि हां सिर्फ मेल को लिया है या फिर ट्रांजेंडर पर ले रहे हैं तो इस तरह सा को बताना परेगा उनकी क्वालिफिकेशन बतानी पड़ेगी इंप्युप्लीवाइमेंट पर है तो आपको यह बताना परेगा कर पहां साब कर रहे हैने मेने प्रोजेक्ट में यहां पर लिखना होता है अब को इंदिपेंडन वरिबल कॉन सा है और डिपेंडन वरिबल कौन सा है आपको साफ-साफ वहां लिखना पर रहेगा प्रोजेक्ट में यह काम हमको साफ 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 समझ माना चाहिए ठीक है और आपको आपको नहीं पता इंडिपेंडेनिट वेरियवल वो डिपेंडड़ यह होता है चाल प्रसमाय कोई सब्सक्र नहिए वर्यूकों कंट ??? गरेंड़ और है और हमेंकट लाहे और गले होता होँ ईचेंड़ देई झाल मेजिन्ञ पर evitar लिएक्त बताना पड़ाना पारे में एक डिटेल आपको बताना पड़ेगा। Anser क्या 5्त क्या 5 पैंफर VSอमारा ये्स और इस नो का खश्या है तो सारा चीज आपको बताना पड़ेगा डिटेल डिटेल जो कि गूगल पर आपको मिल जाता है ठीक है उसी तरह से देखो मैंने दूसरा को सनाय ले उसमें भी क्या का डाइमेंशन चेक कर रहा था तो एक डिटेल हमको बताना पड़ता है बिने डिटेल बताए आप लोग मत अब जाइएगा यह आपको को सनायर का हो उसके बाद भाएगा इस्टेटिक कि आपको याद रखना पर रहेगा तो यह चेप्टर प्रमलों का हुआप डेटा सारा चीज आपको करना है ठीक है और आपको जो जो डेटा तो जैसे चाहे हैं इस तरह से डेटा आपको दिखाते जाना है ठीक है वह आपको च्छोटा भी वह सकता है बड़ा भी तरह रहा ना ठीक है बाकिए आते हैं फिसकान हमारा data analysis में हथिजिस करेंगे एक एक हम लोग data को analysis करें आपका त्वहां लिखेंगे लिखेंगे यह भीन पर इसे करके लिखना पर एगा तो टिस पाइक तरह से करके लिखना पराइगा प्रीक है तिया यह तरह से नियुक्त पूरा चीजव करना पर नहीं है अगर Стis क्या मिला है तरह से हमारा बनेगा चाहते हैं यहीं सब्सक्राइब मैंने लिख दिया तो इसी में मेरा समय सेजेसन एक तरह से है और बाकी यहांपर सेजेसन भी आप डाल सकतो उसके बाद रिफ्रेंस अब कर ठीक है यह इस रिफ्रेंस हो गया रिफ्रेंस के बाद अगर जाएंगे तो सबसे लास्ट में देखो आपको कोशनेयर दिखा देता ह है तो मै पार खकर आ है किस तरह से क्या क्या करना था और क्या से सारे आपको यह काम आहिसन आपको रीफ्रेंस होगा वां I work लोग से एक रिक्वेस्ट है कि आपने गाईड से जरूर सलहा ले लेना किस तरह से रेजमेंट करना हो जाए कि किसी पॉइंट को लेकर तो एक बार उनसे भी लेना ठीक है चाहां तक मैंने अपना किया था इगनुई को फॉर्मेट पे मैंने किया था सारा का सारा जिस्तर से यहां पर टेबल कॉंटेंट का मैंने फिर से दे दिया यहां पर इस तरह सापको पुरा करना है ठीक है और इसी के साथ आप लोग अच्छे से प्रोजेक्ट बनाईए और जो भी गाइडेंस होता आप जाके मेरे जा सकते हो इसके इंस्टाग्राम चैनल पर इंस्टाग्राम है ठीक है बाकी से लिफ्ट हैंक यू बैए